एक्ट्रेस soni razdan के पिता और alia bhatt के नाना Narendranath Razdan का एक लंबी बीमारी के बाद अस्पताल में निधन हो गया है। उनका मुंबई के Breach Candy अस्पताल में चल रहा था। आलिया के नाना ने पचानवे साल की उम्र में अंतिम सांस ली। इस दुखद खबर की जानकारी soni razdan ने खुद Instagram पर एक पोस्ट शेयर कर दी है। alia bhatt की मां soni razdan ने Instagram पर अपने पिता की फोटो शेयर कर लंबी पोस्ट लिखी है। सोनी ने लिखा है, डैडी, ग्रैंडपा, निंदी, धरती पर हमारे एंजल, आपको अपना कहने के लिए हम बहुत आभारी हैं। अपनी चमकीली ग्लो में डूबी हुई लाइफ जीने के लिए बहुत आभारी हूँ। आपकी दयालु, स्नेही, जेंटल और हमेशा वाइब्रेंट आत्मा का टच पाकर ब्लेस हूँ। आप अपने साथ हमारा एक पीस ले गए हैं, लेकिन हम आपकी आत्मा से कभी अलग नहीं होंगे। यह हम सभी में रहेगा और हमें हमेशा याद दिलाता रहेगा कि वास्तव में जीवित रहने का क्या मतलब है। आप जहां भी हों, अब वह आपकी उस खूबसूरत हंसी के कारण हैप्पी प्लेस होगा। Silly, beautiful, funny boy, we love you, जब तक हम दोबारा नहीं मिलते। alia bhatt ने भी अपने नाना को याद करते हुए उनकी एक वीडियो शेयर की है। इस वीडियो में आलिया के नाना केक काटते नजर आ रहे हैं और वे सबको स्माइल करने के लिए भी कह रहे हैं। वीडियो में रणबीर कपूर भी दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो के साथ आलिया ने अपने नाना के नाम एक EMOTIONAL note भी लिखा है। आलिया ने लिखा है, तिरानवे तक गोल्फ खेला, तिरानवे तक काम किया, सबसे अच्छा ऑमलेट बनाया, बेहतरीन कहानियां सुनाई, वायलिन बजाया, अपनी पोती के साथ खेला, उनके क्रिकेट से लव, उनकी स्केचिंग से लव, उनकी फैमिली से लव और लास्ट मोमेंट तक अपने लाइफ से प्यार किया। मेरा दिल दुख से भरा है, लेकिन खुशी से भी भरा है, क्योंकि मेरे नाना ने हमें खुशी दी है और इसके लिए धन्य और आभारी महसूस करते हैं कि हमें उनकी दी हुई रोशनी में पले बढ़े।
I don't know how we're going to. Uh, I'm gonna put them in the.
I'll just, uh, take this away.
I made many wishes.
Any, any wise words on your 92nd birthday?
Oh my God.
Any wise words?
So much smoke here, Grandpa. You can
Wise words.
Any what?
Let's take them out.
Yeah.
Smile all the time.
That's very nice.
Smile uses few muscles, but it enlivens the life of so many people.
No, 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 no.
Just smile at people.
That's so true.
How wonderful.
Lovely. We love you.
Love you.